नमस्कार, मैं रुस्तम सिंह राणा और आप देख रहे हैं थारू समाचार। आज हम आए हैं देवकली गांव में, जहां पर महिलाओं का समूह बैठा हुआ है और उनसे हम जानेंगे कि वो अपने जनप्रतिनिधि से, अपने नेताओं से कितना खुश हैं, वो इनकी समस्या को कितना सुलझाते हैं, कितना नहीं। आप देख लीजिए, महिलाओं का समूह बैठा है, उनसे हम जानेंगे उनकी क्या समस्याएं हैं और अ, उनके राजनेताओं ने, उनके जनप्रतिनिधि ने उनका अ, कितना समाधान उनकी समस्याओं का किया है। सबसे बड़ी समस्या अ, अ, जो है मैं जानूंगा अ, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम स्नेहलता है, मैं ग्राम देवकली से हूँ। हमारे गांव में रोड तो पास हो गई, लेकिन आज तक रोड ही नहीं डली है हमारे गांव में। और हमारे ग्राम सभा में नालियाँ भी बननी है और घर घर सीसी रोड भी डलने हैं और नल की भी समस्या है। कुछ लोग तो नल है ही नहीं यहाँ पे, हैंडपम्प में पानी पीते हैं, यहाँ पे बोरिंग है वहाँ पे आके। और हम लोग चाहते हैं कि हमारे यहाँ पे इलेक्शन से पहले यहाँ पे रोड बन जानी चाहिए हमारे यहाँ पे ग्राम सभा में हमारे।
आपने कहीं शिकायत दर्ज की हो?
अभी तक तो कहीं पे शिकायत नहीं दर्ज की है हम लोगों ने।
या किसी से आश्वासन मिला हो कि हम ठीक करा देंगे, हम ये करा देंगे?
अभी तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है और हमने किसी से कहा भी नहीं है। ये हमारे हम ये पहले हमारी बैठक है तो ये इसी में हमारी बातें हो रही है।
अच्छा, और भी जानेंगे कि उनकी क्या समस्याएं हैं। आप क्या कहेंगे, आपके सामने क्या क्या समस्या है इस गांव की?
हमारे का कहते ना बिल उतारन का आ रहा है लीड निकाल का है देवकली से ना जैसी तब वो का कहते हैं छः महीना में कहीं पैसा उघाएंगे ऐसे कह रहे हैं। हमका पैसा कोई ना उघाओ आज तक रेडिंग लेन के आओ तो हम बिल पूरा भर के आ रहे हैं तो जब पैसा कहाँ को जा रहा और कह रहे हैं कि हम तुम्हें हुन वो कर आएंगे हमारे ना जहाँ पर वो होता बिल हाँ जमा होता है तो हम कहे हम हम तुम्हें रिपोर्ट कर आएंगे वे हमारे ऊपर कम तो हम उन्हें हम कहे तुमसे हम रिपोर्ट कर आएंगे ऐसे हम पैसा हमसे ले गए हैं।
मतलब डरा रहे हैं। हाँ, हमें डरा रहे हैं। अ, जिस तरह से ये बता रहे हैं कि अ, इनकी जो बिल की समस्या है कि यहाँ पर अ, जो रीडिंग उतारने वाले जो आते हैं बिजली विभाग से, वो जो है इनसे अ, एक तरह से पैसे मांगते हैं और जो है पैसे अ, वो एक तरह से इलीगल है और अ, क्योंकि एक तरह से ये भ्रष्टाचार को बढ़ावा है। अ, आप ये बताइए, क्या आप अ, ने अ, इसकी शिकायत जो है दर्ज अ, कहीं कराई है कि भाई इस तरह से लोग आ रहे हैं बिजली विभाग से और वो हमसे पैसे ऐंठ रहे हैं?
अभी तक तो कोई नहीं आया था, दर्ज नहीं करवाए अभी। इसी बार ये दो महीने हुए हैं बिजली की समस्या रीडिंग चढ़ाने आते हैं तो धमकी डराते हैं, धमकाते हैं कि करके हम सितारगंज में रिपोर्ट कर देंगे और जैसे कि अब तुम सितारगंज के चक्कर काटोगे, पैसे नहीं दोगे तो बिजली का बकाया हम बिल देकर आते हैं, फिर भी ऊपर से पैसे मांगते हैं, वो रीडिंग चढ़ाने आते हैं।
एक तरह से अ, बिल की इनकी समस्या है, रोड की इनकी समस्या है। ग्रामीण महिलाएं हैं। अ, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम बबीता है।
अ, बबीता जी, ये बताइए अ, जो रोड की समस्या बहन जी बता रही हैं, क्या-क्या दिक्कतें होती हैं आपको, चाहे वो बरसात हो, चाहे वो गर्मी का सीज़न हो, क्योंकि जिस तरह से वो धूल मिट्टी अ, का होता है वो हमारे चेहरे पर आती है और कई सारी समस्याएं हैं उससे। आप क्या-क्या समस्याएं फेस करती हैं सड़क के अ, सड़क ना बनने को लेकर?
सड़क बनने को लेकर मैं मेरे आठ दस साल हो गए हैं शादी के। इतने टाइम में मैंने नहीं देखा करके रोड को लेकर कभी विकास हुआ हो। और बरसात के टाइम तो बरसात के टाइम गर्मी के ठंड के टाइम भी यहाँ पर लगा लो पानी पानी यानी रोड में पानी भरा रहता है। निकलने में इतनी ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। पटाई वटाई करते हैं तो वो भी समस्या हो जाती है। कब तक रहेगी पटाई?
तो क्या कहीं आपने इसकी शिकायत दर्ज की हो आ, या किसी भाई विधायक से मिले हो आप इस संबंध में?
जब भी कोई आता है इलेक्शन के टाइम तो हम ये समस्या रखते हैं, हर किसी के सामने रखते हैं। लेकिन आसना आई थी उसके सामने भी रखा था और जो प्रधान विधायक हैं इस टाइम उनके सामने भी रखी थी ये समस्या, लेकिन किसी ने नहीं की हल।
किसी ने एक तरह से सभी लोग आश्वासन देकर चले जाते हैं, जो मूल समस्या है उसका हल या उसका निराकरण नहीं कर पाते हैं। जी आप क्या कह रहे हैं, आप आप आपको आपको क्या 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 समस्याएँ फेस करनी पड़ रही हैं या आपके सामने क्या समस्याएँ हैं यहाँ पर?
बच्चों को स्कूल जाने में बहुत प्रॉब्लम होती है ना वो बहुत दूर स्कूल है इंटर में और स्कूल यहाँ दस तक तो बनना ही चाहिए।
तो अब अभी कितने तक है?
बच्चे छोटे छोटे कैसे जाएँ? पाँच तक है। पाँच तक स्कूल है और छोटे बच्चे कैसे साइकिल लेके जाएँ? उन्हें चलाना भी नहीं आता है। और छोटे से एडमिशन करा देते हैं तो बेचारे पाँच में छोटे से छोटे क्लास एज छोटी होती है और पाँच में चली जाती हैं। साइकिल चलाना आता नहीं है और गाड़ी की फ़ीस बहुत ज़्यादा है तो गाड़ी में भी भेज नहीं सकते। इस वजह से दस तक तो बनना ही चाहिए इस गाँव में।
इस गाँव में स्कूल विद्यालय की भी जिस तरह से बहन जी बता रही हैं कि समस्या है कि यहाँ पर जो छोटे छोटे बच्चे हैं उन्हें क्योंकि नानकमत्ता यहाँ से थोड़ा दूर है, जिस वजह से कई लोग पढ़ने भी नहीं जाते हैं या फिर जिनके पास कुछ साधन नहीं है वो भी एक तरह से बच्चे जो है शिक्षा से वंचित रहते हैं। यहाँ पर सरकारी स्कूल है जो कि पाँच तक है और इनकी मांग ये है कि वो स्कूल जो है दस तक होना चाहिए। जिस तरह से एक शिक्षा का जो है एक इनकी मूल समस्या ये है कि विद्यालय यहाँ पर ना हो। और भी कई तरह की समस्याएँ होंगी, उनसे हम जानेंगे कि आपको क्या लगता है।
मैं रोड के बारे में कुछ कहना चाहूँगी कि जैसे गर्मियों के दिन में शुरू हुआ था हमारा रोड का काम। रोड का काम हुआ तो उन्होंने मिट्टी निकाल दी। रोड भी वो होता नहीं है रोड से जो आता ही रोड लेवल से उसको हटा दिया। अब उसमें गड्ढे पड़ गए पतला पतला उसका बजरी लेवल कुछ डाला उसमें। गड्ढे तो एक भी उसमें भरे नहीं। जब भी बरसात होती है तालाब के जैसे हो जाता है। नाली भी है नहीं ताकि नाली के द्वारा निकल जाए पानी। और अब ये बरसात भी निकल गई है, अभी काम शुरू हुआ नहीं है रोड का।
तो एक तरह से रोड की समस्या है यहाँ दुकली देवकली गांव में और कई सारी समस्याएं हैं रोड के साथ। जिस तरह से ये बता रहे हैं कि बिजली विभाग वाले आते हैं, पैसे मांगते हैं और किसी तरह की इनकी सुनवाई जो है अभी तक नहीं हुई है। इस तरह की समस्या जो है हमारे जनप्रतिनिधियों को सुनना चाहिए और जल्द से जल्द इनकी जो समस्या है उनका निराकरण करना चाहिए। मैं रुस्तम सिंह राणा, कैमरामैन वेग के साथ थारू समाचार।